अस्सलाम वालेकुम, गुड मॉर्निंग। आप सबका मेरे चैनल पर वापस से स्वागत है। तो कल फेडरल रिजर्व की जो है मीटिंग थी, कोई भी रेट कट या रेट हाइक नहीं हुआ है। फेड चेयरमैन ने कहा कि growth of economy has slowed since Q three, यानी कि तीसरे क्वार्टर से जो है इकोनॉमी की ग्रोथ कम हो गई है। ज़्यादा मतलब मोस्ट फेड ऑफिशियल, ज़्यादातर जो फेड ऑफिशियल्स हैं, फेड मेंबर्स हैं, इंटरेस्ट रेट कट एक्सपेक्ट कर रहे हैं 2024 में। नॉर्मल जो प्रोजेक्शन है उनका तीन रेट कट का है 2024 में। 4.1% अनएम्प्लॉयमेंट रेट का टारगेट है 2024 के अंत तक। जो है यूएस जीडीपी की ग्रोथ जो है वो 2006 में दो हज़ार टू पॉइंट सिक्स परसेंट थी 2023 में, और एक्सपेक्ट कर रहे हैं 1.4% रहे 2024 में। अगर आप इस समरी पे ध्यान दोगे तो जिस तरीके से रेट कट एक्सपेक्ट किए हैं इस साल, जो रेट कट एक्सपेक्ट हो रहे हैं तीन रेट कट, अगर आपको दो महीने पहले का स्टेटमेंट याद हो फेड चेयरमैन का, तो उन्होंने बोला था कि हो सकता है कि 2024 में कोई भी रेट कट ना हो और रेट एलिवेटेड रह सकते हैं पूरे 2024 तक। तो फाइनली फेड रिजर्व ने फेडरल रिजर्व ने माना है कि अब रेट कट की ज़रूरत है। फेड चेयरमैन पिछले साल कह रहे थे, दिसंबर की मीटिंग मुझे याद है कि they will risk recession to control inflation, but आज यानी कि कल उनका जो टोन था एकदम उल्टा था। Now they are they are risking recession, भले ही उससे दे आर सेविंग रिसेशन, भले ही उससे इन्फ्लेशन थोड़ी बढ़ जाए। अब रेट कट अगर होगा तो that would be positive for gold prices. अब आप ये सोच सकते हो कि ये वाला जो मूव आया है, सबसे बड़ा मूव जो गोल्ड प्राइसेस के अंदर आया है 1980 से लेके 2017, यानी ऑलमोस्ट चालीस डॉलर का जो मूव आया है सिर्फ इसलिए आया है कि रेट कट की बात हो रही है। एक्चुअल रेट कट हुआ नहीं है यहाँ पे, सिर्फ रेट कट की बात हो रही है, तो गोल्ड प्राइसेस इतने पॉजिटिव हो गए हैं। अब नेक्स्ट ईयर जब रेट कट शुरू होगा तो गोल्ड के लिए बहुत अच्छी खबर है ये, बट अगले हफ-, अगले साल जो है जब रेट कट होगा तो गोल्ड के लिए ऑफ कोर्स अच्छी खबर है, बट अगले साल जो है इलेक्शन ईयर है, यूएस में भी इलेक्शन है, India में भी इलेक्शन है, दो मेजर इकोनॉमीज़ के मेजर इलेक्शन है, तो उसका ख्याल रखिएगा। ऊपर से जब ये रेट कट शुरू होंगे तब मार्केट का क्या हाल है, मार्केट कहाँ पे है, बॉन्ड्स कहाँ पे हैं, वॉर के क्या हाल चल रहे हैं। दो मेजर वॉर चल रही है वर्ल्ड में, एक उधर मिडिल ईस्ट में और एक इधर यूक्रेन में। तो ये सब हमको देखना पड़ेगा, देन वी विल कंक्लूड कि हाँ भाई हाँ गोल्ड ऊपर अब जाएगा। अगर एक नज़र में देखें तो गोल्ड के लिए अच्छी खबर ही है ये। अगर कोई भी चेंज नहीं हुआ जियोग्राफिक में, जियोग्राफिकल कॉन्फ्लिक्ट्स में, या अगर हम इलेक्शन का भी अगर हम कंक्लूड कर लें कि कोई भी वॉलेटिलिटी नहीं आएगी, तो आप 2200-2300 तक एक्सपेक्ट कर सकते हो नेक्स्ट ईयर। मैं 2024 के फोरकास्ट का वीडियो बनाऊंगा, 31 दिसंबर से पहले आपको चैनल पे मिल जाएगा। तो मेक श्योर आपने चैनल सब्सक्राइब करके रखा है ताकि आपको नेक्स्ट ईयर के फोरकास्ट का वीडियो भी मिल जाए। बाकी अभी 2031 डॉलर के आसपास चल रहा है, रेजिस्टेंस सपोर्ट देखते हैं। सपोर्ट है आज का 2015 का, रेजिस्टेंस है आज का 2050 का। रेंज बहुत ज़्यादा बड़ी है, ये रेंज तो सिर्फ सपोर्ट रेजिस्टेंस की है, ट्रेंड डिसाइडर इससे भी नीचे है। ट्रेंड डिसाइडर आपको Market Commentary में देखने मिलेगा थोड़ी देर में। सिल्वर पे आते हैं, तेईस डॉलर नब्बे सेंट के आसपास चल रही है। जिस तरीके से सिल्वर भागी 2280 से लेके 2390 तक आ गई है, बिल्कुल गोल्ड के पैरेलल ही भागी है, ना आउट परफॉर्मेंस है ना अंडर परफॉर्मेंस है। रेजिस्टेंस सपोर्ट देख लेते हैं। सपोर्ट है 2350 का, रेजिस्टेंस है 2410 का। ट्रेंड इसका पॉजिटिव ही है, गोल्ड और सिल्वर दोनों के दोनों ट्रेंड पॉजिटिव है। आज वैसे यूएस का डेटा भी है, यूएस के <laughs> डेटा के साथ साथ एक मॉनेटरी पॉलिसी भी है, मेजर दो मॉनेटरी पॉलिसी है इनफैक्ट। ब्रिटेन की मॉनेटरी पॉलिसी है 5:30 बजे, ईसीबी की मॉनेटरी पॉलिसी है 6:45 बजे, अनएम्प्लॉयमेंट क्लेम्स को रिटेल सेल्स, रिटेल सेल्स है 7 बजे, 7:15 बजे है ईसीबी की प्रेस कॉन्फ्रेंस। तो आज ये वाला इतना मेजर डेटा है, तो इस पे इस पे ध्यान रखिएगा। कुछ भी कुछ भी ऊपर नीचे होता है तो गोल्ड सिल्वर के प्राइसेस पे फ़र्क पड़ेगा। अब आते हैं ऑयल पे।
कल 68 डॉलर का सपोर्ट मैंने आपको दिया था। 68 डॉलर से नीचे कोई भी कैंडल नहीं बना है, विक्स बने हैं। सपोर्ट को अच्छा रिस्पेक्ट किया crude oil प्राइसेस ने। आज का रेजिस्टेंस सपोर्ट क्या है देख लेते हैं। आज का जो रेजिस्टेंस है 70.30 का है, सपोर्ट है आज का 68.50 का। ट्रेंड है इसका फ्लैट, बट 70.30 के ऊपर जाके सस्टेन करता है तो ज़रूर एक पॉजिटिविटी की तरफ crude oil प्राइसेस जा सकते हैं। अब आते हैं यूरो पे। यह है यूरो 830 का कल रेजिस्टेंस था हमारा, वैसे कल भी पॉजिटिव जोन में ही था, 760 का सपोर्ट था, 780 770 तक गया था कल, सपोर्ट ब्रीच नहीं हुआ। बट ये वाला कैंडल जो है 783 से 892, 100 पिप्स से भी ऊपर का जो है ये कैंडल है, ऑब्वियसली पॉजिटिव जोन में है, there is no doubt about that. कल का रेजिस्टेंस आज का सपोर्ट है, रेजिस्टेंस है आज का 960 का। ट्रेंड पॉजिटिव ही है, ट्रेंड में कोई भी चेंज नहीं हुआ है, तो ख्याल रखिएगा। ब्रिटिश पाउंड पे आते हैं, 2650 चल रहा है, 2590 का कल का सपोर्ट था, ऑब्वियसली पॉजिटिव जोन में है अब। आज का रेजिस्टेंस है 2695 का, सपोर्ट है आज का 2560 का। ट्रेंड इसका पॉजिटिव है तो रखिएगा ख्याल। क्रिप्टोस की तरफ चलते हैं, सबसे पहले देखेंगे बिटकॉइन जो कि चल रही है बयालीस सात सौ के आसपास। बयालीस छः सौ का कल का सपोर्ट था हमारा, इसका मतलब सपोर्ट ब्रीच हो चुका है, रेजिस्टेंस ब्रीच हो चुका है बयालीस छः सौ का। आज का सपोर्ट है इकतालीस हज़ार नौ सौ का, रेजिस्टेंस है आज का तैंतालीस हज़ार पाँच सौ का। ट्रेंड है जी पॉजिटिव, मार्केट जो है इसकी भी पॉजिटिव हो गई है। जिस तरीके से फेडरल रिजर्व ने बोला कि भाई रेट कट होने वाला है, तो सारे के लोगों ने बाइंग शुरू कर दी। यह है एथेरियम 2252 चल रहा है, 2270 का जो रेजिस्टेंस था वो अभी भी बरकरार है। 2200 का सपोर्ट है आज का। 2270 के ऊपर अगर टिकता है तो पॉजिटिव जोन में चला जाएगा, अदरवाइज फ्लैट जोन में ही है। बाकी Market Commentary की जानकारी, Market Commentary का मतलब ये होता है कि जैसे कि लेवल्स मैंने अभी आपको ये दिए हैं, गोल्ड सिल्वर के लेवल्स 2015 2050, शाम होते होते तक इतना मेजर डेटा है, मॉनेटरी पॉलिसी है, तो शाम होते होते तक लेवल्स चेंज हो जाएंगे।
तो चेंज लेवल्स आपको Market Commentary में देखने मिलेंगे। Market Commentary और paid signals की जानकारी के लिए मेरी टीम का व्हाट्सएप नंबर डिस्क्रिप्शन में दे रखा है मैंने। लाइव डेटा ब्रेकिंग न्यूज़ का अपडेट टेलीग्राम और Twitter पे आता है, दोनों का एड्रेस स्क्रीन पे है, लिंक डिस्क्रिप्शन में है। अब मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए टेक केयर, बाय बाय।